Welcome to my YouTube channel selection adda 2846। भारतीय इतिहास, प्राचीन इतिहास। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? अंग। क्वेश्चन नंबर बावन, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया? चंद्रगुप्त मौर्य। क्वेश्चन नंबर तिरपन, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है श्रवण बेलगोला। क्वेश्चन नंबर चौवन, क्वेश्चन नंबर चौवन है, भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है चित्रित धूसर मृत मांडव के साथ। क्वेश्चन नंबर पचपन, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व मगध में विशाल किसका विशाल भंडार था? लौह। क्वेश्चन नंबर छप्पन, मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? बिंबिसार। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया? चंपा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, सिकंदर महान का शासक कौन था? सिकंदर महान का गुरु कौन था? अरस्तु। क्वेश्चन नंबर उनसठ, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? संस्कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेरोडोटस को माना जाता है इतिहास का जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलेक्जेंडर और पोरस की लड़ाई किस नदी पर हुई? झेलम या फिर हाइडेस्पीज नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बासठ, किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया? पोरस ने। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? मूसा संहिता। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, मगध के राजवंशों को कालक्रमानुसार लिखिए। सबसे पहले कौन सा था? हर्यक वंश, सेकंड शिशुनाग वंश, थर्ड नंद वंश और चौथा मौर्य वंश। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, महाभाष्य लिखा था किसने? पतंजलि ने। क्वेश्चन नंबर छियासठ, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? संस्कृत थी। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य सिंहासन पर निम्नलिखित में से कौन बैठा था? बिंदुसार। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, यूनानियों को भारत से बाहर निकालने किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहाँ थी? तक्षशिला में। क्वेश्चन नंबर सत्तर, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे? श्रवण बेलगोला। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अशोक के क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अशोक के अधीन मौर्य राजतंत्र का सबसे सही वर्णन क्या है? स प्रबुद्ध स्वेताचारी शासन। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, अशोक की प्रसिद्ध नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? कलिंग का युद्ध। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवानाम प्रियदर्शी था? मौर्य राजा अशोक। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, देवानाम प्रिय के नाम से कौन विख्यात है? अशोक। क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया? Rock edict, rock edict eight. Question number छिहत्तर, rock edict sorry rock edict तेरह, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत था मेगस्थनीज। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, इंडिका किसने लिखी? मेगस्थनीज ने। मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम मेगस्थनीज था। क्वेश्चन नंबर उन्यासी, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? उपगुप्त। क्वेश्चन नंबर अस्सी, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित है? तक्षशिला से। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? दो सौ इकसठ बीसी। अशोक पर कलिंग युद्ध का प्रभाव कहाँ दिखाई देता है? शिलाओं पर उत्कीर्ण राज्यादेश। क्वेश्चन नंबर तिरासी, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्नलिखित में से कौन था? तक्षशिला। क्वेश्चन नंबर चौरासी, अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के। क्वेश्चन नंबर पिचासी, अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए थे? ब्राह्मी। क्वेश्चन नंबर छियासी, निम्न में से किसने और कब पहली बार अशोक के शिलालेख का अर्थ स्पष्ट किया? अठारह सौ सैंतीस, जेम्स प्रिंसेप। क्वेश्चन नंबर सतासी, किस प्रसिद्ध शासक को शिलालेखों का जनक कहा जाता है? अशोक को। क्वेश्चन नंबर अठासी, तृतीय बौद्ध परिषद को संरक्षण प्रदान किया किसने? अशोक ने। क्वेश्चन नंबर नवासी, मौर्य वंश के शासक के दौरान स्थानिक कौन था? जिला प्रशासक। क्वेश्चन नंबर नब्बे, मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य का शासन किया? शुंग ने। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। कनिष्क। क्वेश्चन नंबर बानवे, कनिष्क किस वर्ष में राज्य सिंहासन पर आरूढ़ हुए? अठहत्तर ईस्वी। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, शक संवत किसने और कब शुरू किया? कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चौरानवे, बौद्ध धर्म का संरक्षण कुषाण शासक कौन था? कनिष्क। क्वेश्चन नंबर पिचानवे, कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में पनपी? कनिष्क। क्वेश्चन नंबर छियानवे, भारतीय और यूनानी कला के अभिलक्षणों को समन्वित करने वाली कला को क्या कहते हैं? गंधार। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, कनिष्क के शासनकाल में रहने वाले साहित्यकार थे नागा अर्जुन और अश्वघोष। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, प्राचीन काल में निम्नलिखित में से कौन कलिंग का एक महान शासक था? खारवेल। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, राजा खारवेल किस चेदी वंश के महानतम शासक थे? कलिंग के। क्वेश्चन नंबर सौ, सातवाहन का सबसे बड़ा शासक कौन था? गौतमीपुत्र शातकर्णी। जय हिंद दोस्तों।